दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल के ashasallcreation में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले यह बता दें कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले कि आने वाला हर वीडियो आप तक हमारा पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये हमने पहले बर्फ़ी आकार का ये चैन स्टिच से बना लिया है। उसके बाद इसका अंडाकार शेप दिया है और उसके बाद हमने स्टार के समान ये ऐसे ऐसे पत्तियां निकाली हैं। तो ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा, अंडाकार स्टार Thalposh, मुझे ज़रूर कमेंट करें। देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए वीडियो, वीडियो शुरू करते हैं। पहले हम गांठें लेकर के चार चैन ले लेंगे और चार चैन लेने के बाद फिर इसे ऐसे राउंड करेंगे। अब इसी में एक दो, दो चैन लेकर डबल क्रोशिया बनाएंगे। चार डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। देखिए, ये चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक दो चैन और फिर चार डबल क्रोशिया। ऐसे, और फिर उसके बाद दो चैन लेंगे और इसको इस तरफ घुमा लेंगे और फिर इस चार के बीच में दो दो, हाँ, चार डबल क्रोशिया फिर बनाएंगे। अब इसे हमें बढ़ाना है तो इसको चार डबल क्रोशिया होने के बाद यहाँ हम दो चैन लेंगे और ये जो बीच में दो चैन हमने लिया है इसमें एक डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे। एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर दो चैन लेंगे और फिर इस चार वाले में आ जाएंगे और ऐसे ही हम ऊपर जाएंगे। इसको बढ़ाते हुए हमें आठ लाइन ले जाना है।
देखिए ये हो गया। फिर दो चैन हम लेंगे और फिर इधर पलट के और फिर वैसे ही इसको हम, इसका जाली बढ़ते जाएगा और दोनों साइड में हमारा ये चार चार डबल क्रोशिया बनते जाएगा। ऐसे ही हम आठ राउंड पूरा करेंगे। देखिए ये हमने आठ राउंड बनाया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब इसके बाद फिर हमें घटाते हुए में जाना है, तो इसके बाद फिर घटते हुए में एक तक हम आ जाएंगे और धागे को कट कर लेंगे। देखिए ये हम दोनों साइड से एक एक घटाते हुए आए हैं और यहाँ एक हमारा आ गया लास्ट में, तो यहाँ पर हमने अब कट कर लिया है। तो ये हमारा ऐसे तैयार हो गया। अब इसमें हम वाइट कलर लगाएंगे। वाइट फिर यहाँ से शुरू करेंगे हम, यही बीच में से ही। देखिए ये ऐसे चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम दो चैन लेंगे, एक दो, और फिर यहाँ जहाँ हमने पलटा है तो दो चैन ले करके हम पलटे हैं, वहीं पर हमें फिर चार डबल क्रोशिया बनानी है ऐसे। देखिए फिर दो चैन लेंगे और फिर दूसरे वाले में हम वैसे ही बनाएंगे। ऐसे ही पूरा ये राउंड करेंगे हम। बीच बीच में हमें दो दो चैन लेने हैं। देखिए ऐसे ही पूरा हम यहाँ से बनाते हुए यहाँ तक आ जाएंगे। देखिए ये राउंड हमारा ऐसे पूरा हो गया। अब यहाँ हम जॉइंट कर दिए हैं। अब सिंगल क्रोशिया से हम बीच में जाएंगे, ऐसे सिंगल क्रोशिया से बांधते हुए हम जाएंगे, यहाँ बीच में आ गए। अब यहाँ पर फिर हम चार डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। सॉरी, पहले चैन लेंगे हम, एक दो चैन, उसके बाद से यहाँ डबल क्रोशिया। देखिए यहाँ हमारा चार डबल क्रोशिया हो गया। यहाँ दो चैन हम लिए हैं, तो यहाँ एक दो तीन, अब तीन चैन लेंगे और उसके बाद से फिर ऐसे ही हमें राउंड दोहराना है।
ऐसे ही हम जितना ऊपर जाएंगे, ये ऐसे ही गोलाई में अभी बीनेंगे और जितना ऊपर जाएंगे तो ये चैन बढ़ाते हुए जाएंगे हम। ऐसे ही हमारा चैन बढ़ते जाएगा। दो, दो की ये चैन है, उसके बाद से तीन की चैन होगी, चार की चैन होगी, पाँच की चैन होगी, ऐसे ही हम बड़ा करेंगे। देखिए ये हमने ऐसे तैयार कर लिया है। ये हमारा पूरा पांच राउंड है। अब यहाँ हम इस धागे को ज्वाइंट करके कट कर देंगे। यहाँ ऐसे यहाँ कट करने के बाद अब फिर दूसरा कलर लगाएंगे। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इसमें ये हमारा ऐसे तैयार हो गया ऐसे। अब हम फिर रेड लगाएंगे। देखिए ये हम यहाँ से शुरू करेंगे, बीच से नहीं शुरू करेंगे। अब यहाँ हमें चार डबल क्रोशिया जो बना रहे थे तो यहाँ हमें आठ डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए ये हमने चार डबल क्रोशिया बना लिया है। चार के बाद हमने यहाँ बीच में एक चैन लिया है और फिर चार डबल क्रोशिया और फिर उसके बाद से पांच चैन लेंगे। ये पांच चैन हो गया। फिर यहाँ डबल क्रोशिया के सामने डबल क्रोशिया, यहाँ चार डबल क्रोशिया बनेगा। हमें एक को छोड़ करके ये चार चार की जो डबल क्रोशिया हमने बनाई है इसमें एक छोड़ेंगे, एक में चार ही बनाएंगे और दूसरे में फिर आठ, आठ बार बनाएंगे हम। ये दो तीन चार पाँच, ये पांच चैन लेने के बाद फिर हम इसमें आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये चार हो गया, बीच में एक चैन, और ऐसे ही ये राउंड पूरा करेंगे हम। देखिए ये राउंड हम पूरा कर लिए, ऐसे हमारा तैयार हुआ है बन करके। अब हम यहाँ ज्वाइंट कर देंगे ऐसे।
और जॉइंट करने के बाद एक चैन लेकर जो ये चार है और चार के बीच में हमने एक चैन लिया है तो हमें इस चैन में अब नहीं डालना है, ये चार के बीच में हमें फिर चार डबल क्रोशिया बनानी है। तो पहले हम इसमें सिंगल क्रोशिया से बांध लेते हैं, फिर एक दो तीन, तीन चैन लेकर और फिर इसी चार के बीच में हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे। फिर एक दो चैन लेंगे और हमें याद रखना है कि जो ये, ये दोनों कोने के, इस कोने में ऐसे समझ में आएगा, इस कोने को और इस कोने को, ये बीच में हमारा यहाँ डिजाइन बनना चाहिए, क्योंकि ये अंडाकार Thalposh है तो इसमें ये ऐसे बनेगा तभी दिखेगा अंडाकार। तो एक जो पत्ती हम बनाएंगे तो एक इसमें से निकालेंगे और एक इसमें से, तो ये बीच में हमारा एक हो जाएगा। देखिए हमने इधर चैन ले करके और फिर इधर पलट लिया है, इधर चार डबल क्रोशिया हमने एक ही में बना लिया। अब यहाँ फिर दो चैन लिए हैं और इस बीच में हमें ये जो चार चैन बीच में लिए हैं इसी के बीच में हमें ऐसे एक डबल क्रोशिया बनानी है ऐसे, और फिर एक दो चैन लेंगे और फिर ये चार डबल क्रोशिया जो है उसके फर्स्ट वाले में हम ये ऐसे फिर चैन लेंगे एक दो, और फिर ये लास्ट वाला जो डबल क्रोशिया है इसमें हम ऐसे डालेंगे और फिर एक दो चैन लेंगे और ये चार चैन के बीच में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और ऐसे ही अब दो चैन लेकर और फिर यहाँ चार डबल क्रोशिया के बीच में हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे। फिर दो चैन लेंगे और इधर पलट लेंगे। पलटने के बाद फिर चार डबल क्रोशिया के बीच में ही बनाना है। ऐसे ही हमारा ये घटते हुए चला जाएगा। देखिए ये ऐसे हमारा बनेगा। देखिए यहाँ दो चैन लिए हैं। अब इसमें हमें नहीं डालना है, इसमें हमें फिर एक जाली छोड़ करके हमें इसमें डालना है। फिर दो चैन लेंगे और फिर बगल वाले में डालेंगे। हमें दोनों तरफ से एक एक जाली को घटाना है। फिर एक दो चैन लिए, फिर फिर एक दो चैन लेकर और इस जाली में अब नहीं डालेंगे। अब यहाँ हम डबल क्रोशिया यहाँ बनाएंगे और ऐसे ही हमारा घटते हुए लास्ट तक जाएगा। ये देखिए, ये हम घटाते हुए ऐसे लाए हैं और यहाँ पर फिर बीच में दो चैन दिए हैं, फिर यहाँ एक भी चैन नहीं दिए हैं, चार चार डबल क्रोशिया दोनों तरफ से ले लिए हैं। अब इसे हम एक चैन देकर और यहाँ बीच में ऐसे सिंगल क्रोशिया से बांध देंगे और इसे कट कर देंगे। ऐसे ही हमें पूरा करना है। ये देखिए, ऐसे ऐसे ही हम चारों तरफ इसके बना लेंगे। देखिए, ये हमने ऐसे पूरा तैयार कर लिया है, ये ऐसे। तो चलिए अब इसके ऊपर फिर बनाना शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ हम धागे को ज्वाइंट कर लिए हैं। अब यहाँ से शुरू करेंगे और इधर से घुमाते हुए लेके आएंगे। तो यहाँ हम पहले चैन ले करके यहाँ सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट करेंगे, फिर एक चैन लेके इसमें ज्वाइंट करेंगे। ये हो गया। उसके बाद एक दो तीन चार, चार चैन लेकर, सॉरी यहाँ तीन चैन लेंगे और यहाँ पर हम बांध देंगे सिंगल क्रोशिया से। फिर एक दो तीन चार और एक पाँच, यहाँ पांच चैन लेकर यहाँ पर हमें बांधना है। तो ऐसे ऐसे ही जितनी लंबाई हमारी है उतनी ही लंबाई का हम चैन ले करके, यहाँ हम कम लंबाई है तो यहाँ पर तीन चैन लेंगे, यहाँ चार चैन लेंगे, ऐसे ही बनाएंगे। देखिए यहाँ तक अब आ गए। तो यहाँ पर हमने बांध लिया है सिंगल क्रोशिया से। अब यहाँ डबल फंदा ऐसे लेंगे और इसमें हमें ऐसे डबल क्रोशिया, यहाँ पर हमें ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। उसके बाद फिर एक दो तीन चार चैन लेके और फिर इसी में ऊपर से ऐसे डाल के ऐसे बांध देंगे। फिर एक चैन लेंगे और फिर डबल फंदा और फिर ऐसे ही हमें यहाँ तीन बनाना है, एक दो तीन चार, और फिर इसमें करके ऐसे बांध देना है। फिर एक चैन लेंगे, डबल फंदा, ऐसे ही हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है। एक, दो, तीन, चार, ऐसे। और फिर एक चैन लेकर के हमें यहाँ बांधना है, यहाँ लास्ट में। यहाँ बांधने के बाद फिर हम चार चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, और यहाँ पर हम बांधेंगे ऐसे। फिर एक, दो, दो, तीन, चार, और यहाँ बांधेंगे। ऐसे ही हमें देखिए ये हमारा ऐसे डिजाइन तैयार होगा। ये ऐसे ही हमारा ये Thalposh तैयार होगा, अंडाकार Thalposh. ये आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।